Hello friends, Hema kitchen food में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। तो फ्रेंड्स, मैं आज आपके साथ बहुत ही टेस्टी एंड यमी cake की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही कम सामानों से और झटपट से बनने वाला cake है। आप इसको फटाफट से बनाकर तैयार कर सकती हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। cake बनाने के लिए मैंने यहाँ पर टेन रुपीज़ वाला ओरियो का बिस्किट लिया है और साथ में मैंने यहाँ पर टेन रुपीज़ वाली डेयरी मिल्क लिया है, जैम्स लिए हैं और साथ में मैंने यहाँ पर चार ब्रेड लिए हैं, सैंडविच ब्रेड। आप यहाँ पर कोई भी सिंपल ब्रेड यूज़ कर सकती हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर ब्रेड को चारों कॉर्नर से कट कर लेना है। और देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर सभी ब्रेड ऑलमोस्ट हमारी यहाँ पर कॉर्नर से कट हो गई हैं। अब हम यहाँ पर बिस्किट को ओपन करेंगे और यहाँ पर हम बिस्किट और क्रीम को अलग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, हमें यहाँ पर बिस्किट का एक मिक्सचर बनाकर तैयार कर लेना है और जो क्रीम है उसको हम यहाँ पर बाद में यूज़ करेंगे। अब हम यहाँ पर बिस्किट को तोड़ करके मिक्सी जार में डाल लेंगे और उसका एक मिक्सचर बनाएंगे। और जो बिस्किट की जो क्रीम है उसका, उसको हम यहाँ पर बाद में यूज़ करेंगे। और देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर इसका एक मिक्सचर बनाकर तैयार कर लिया है। अब हम यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा दूध डाल करके इसका एक पेस्ट बना लेंगे। तो फ्रेंड्स, हमें यहाँ पर तीन से चार मिनट के लिए इसको अच्छे से फेंट लेना है। और देखिए फ्रेंड्स, हमें यहाँ पर कुछ इस तरीके की ही कंसिस्टेंसी पेस्ट की रखनी है। इसी तरीके का हमें यहाँ पर पेस्ट बनाना है। अब हम यहाँ पर एक चम्मच शुगर लेंगे और यहाँ पर तीन से चार चम्मच पानी डाल देंगे और उसका एक शुगर सिरप बना लेंगे। तो फ्रेंड्स, अब हम यहाँ पर थोड़ा सा बिस्किट का पेस्ट लगा लेंगे और उसके ऊपर हमें यहाँ पर ब्रेड को लगा लेना है। और अब हम यहाँ पर शुगर सिरप लगा लेंगे और यहाँ पर हम बिस्किट का जो पेस्ट है उसको हम यहाँ पर अच्छे से लगा देंगे। और फिर से हम यहाँ पर ब्रेड को लगा देना है और फिर से हम यहाँ पर शुगर सिरप को लगा देंगे और फिर से हम यहाँ पर पेस्ट को लगाएंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपकी ब्रेड ज़्यादा हार्ड है तो आप उस पर ज़्यादा शुगर सिरप लगा सकती है। तो फ्रेंड्स, अब हम यहाँ पर फिर से ब्रेड को लगा लेना है और फिर से हम यहाँ पर शुगर सिरप को लगा लेंगे और बिस्किट का जो पेस्ट है उसको हम यहाँ पर फिर से लगा लेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम सेम प्रोसेस फॉलो करेंगे और फिर से यहाँ पर शुगर सिरप लगाएंगे। और यहाँ पर हमें जो बिस्किट का पेस्ट है उसको हम यहाँ पर फिर से अच्छे से कवर कर देना है ब्रेड को। और यहाँ पर हम चारों कॉर्नर से भी अच्छे से इसको लगा लेंगे। मैंने यहाँ पर इसको एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लिया था। अब हम यहाँ पर जो डेयरी मिल्क चॉकलेट है उसको हम यहाँ पर ग्रेटर की सहायता से इसको ग्रेट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर फाइनली इसको अच्छे से ग्रेट कर लिया है। अब हम यहाँ पर जो cake है उसको हम यहाँ पर डेकोरेट करेंगे। मेरे पास यहाँ पर हार्ट शेप में सैंपल पड़ा हुआ था, इसको हम यहाँ पर ऊपर लगा देंगे। और जो चॉकलेट है उसको हम यहाँ पर ऊपर से जो cake है उसके ऊपर स्प्रिंकल कर देंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, हमें यहाँ पर चारों तरफ़ से अच्छे से इसके ऊपर स्प्रिंकल कर देना है चॉकलेट को। और अब हम यहाँ पर बिना हाथों के टच किए हुए हम यहाँ पर मैंने डेयरी मिल्क जो रैपर है उससे मैंने यहाँ पर चारों तरफ़ से इसके चॉकलेट को लगा दिया है अच्छे से। और देखिए फ्रेंड्स, अब हम यहाँ पर जो सैंपल है उसको हटा देंगे और जो क्रीम है उसको हम यहाँ पर इसे डेकोरेट करेंगे। और यहाँ पर मैंने छोटे छोटे बॉल्स इस तरीके से बनाकर तैयार कर लेने हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमें यहाँ पर कुछ इस तरीके से मैंने यहाँ पर बॉल्स टाइप बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब मैंने यहाँ पर जेम्स का पैकेट लिया है, उसको ओपन कर लेंगे और जो जेम्स है उससे उसको हम यहाँ पर जो cake है उससे उसको हम यहाँ पर डेकोरेट करेंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने जो यहाँ पर बिस्किट के जो क्रीम ली है उसको हम यहाँ पर अच्छे से इसके ऊपर लगा देना है और यहाँ पर हम cake को इससे डेकोरेट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हम यहाँ पर इसको फटाफट से लगा देंगे और अब मैंने यहाँ पर जो जैम्स लिए हैं उसके ऊपर हम यहाँ पर अच्छे से इसको लगा देंगे और इसको डेकोरेट कर लेंगे। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारे यहाँ पर यमी एंड टेस्टी cake बनके तैयार हो गया है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर डेकोरेट करने के बाद हमारा जो cake है वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और देखने में बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है। तो फ्रेंड्स देखिए, हमने यहाँ पर बहुत ही कम सामानों से फटाफट से हमने यहाँ पर ये cake बनाकर तैयार कर लिया है। तो आप इसको बिना बेक किए हुए ही हम यहाँ पर एक झटपट से मज़ेदार सा cake बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक और शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो फ्रेंड्स चलिए हम यहाँ पर cake को भी कट कर लेते हैं। तो दे, देखिए फ्रेंड्स, हमारे यहाँ पर कितना ज़्यादा स्पंजी मज़ेदार सा cake बन के तैयार है। तो फ्रेंड्स, मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के।